बिले के बाद आपका स्वागत है सोरन का सबसे ब्यस्ततम क्षेतर जहां दिन हो या रात हमेशा आवाजाही लगी रहती है इस ब्यस्ततम क्षेतर में सड़क किनारे एक पोल लगा है जो बीच में से तूटकर पूरी तरह जुक चुका है और गिरने की कगार पर है अगर यह अचाने गिरता है तो एक बड़े हाथ से का कारण वन सकता है सबी अधिकारी और कर्मचारी इस माल रोड से होकर गुजरते हैं लेकिन साइद उनकी नजर इस पर नहीं पड़ी है या फिर काम से बचने के लिए बैजान भूचकर इसे नजर अंदास कर रहे है सोलन का सबसे व्यस्तम क्षेतर जहां दिन हो या रात हमेशा आवाजा ही लगी रहती है इस व्यस्तम क्षेतर में सड़क किनारे एक पोल लगा है जो बीच में से तूटकर पूरी तरह से जुक चुका है और गिरने के कगार पे है अगर ये अचानक गिरता है तो एक बड़े हाथ से का कान वन सकता है सभी अधिकारी और करमचारी इस माल रोड से होकर गुजरते हैं लेकिन शायद उनकी नजर इस पर नहीं पड़ी या फिर काम से बचने के लिए ये जान भूज कर इसे नजर अंदाज कर रहे हैं अगर समय रहते इसे दुरुस्त नहीं किया गया तो इससे बड़ा हाथसा हो सकता है शहरवासियों ने गिरते पोल पर रोशव्यक्त करते हुए कहा कि उनके दोरा कई वार विभाग को सुचित किया गया है लेकिन कोई भी कारवाय अमल में नहीं लाए गयी है उन्होंने शंका जताई कि अगर ये पोल अचानक गिरता है तो जहां पैदल चलते रहागिर घायल हो सकते हैं वहीं दो पहिया बहान चालकों के लिए तो ये और विगा तक सिद्ध हो सकता है इसलिए समय रहते विभाग को इस पोल को तुरंथ हटाना चाहिए ताकि किसी अपरिये घटना को टाला जा सके ये टेलिफोन एक्सचेंज वालों की लाइन डली हुई है और ये डाउन पोल बिलकुल टेडा हुआ हुआ है ये किसी भी टाइम किर सकता है और जो तार है और जो तार सड़क पे आएगी और कोई स्कूटर वाला पैदल चलने वाला स्कूटर वाले का तो गला बिलकुल ही कड़ जाएगा तो ये बहुत बड़ा एक एक्सिडेंट प्रोन एरिया है और एड्मिस्टेशन को चाहिए इन चीजों का ध्यान रखे अगर वो किसी से खंबा टेड़ा है तो उसकी मेंटरेंस होनी बहुत ज़रूरी है अगर हम मेंटरेंस नहीं करेंगे तो यह आस्किंग फॉर ट्रबल कोई न कोई एक्सिडेंट हो सकता कोई दुर्गट ना हो सकती है और किसी की जान जा सकती है माल रोड के उपर एक बिजली का पोल लगा हुआ है जो की बिलकुल उपर से तूट चुका है पबलिकली सब को दिख रहा है अधिकारी को भी दिख रहा है लेकिन इसके उपर कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है किसी यह हाथ से का वेट कर रहे है कि जिससे कोई से का इंतजार ना करे क्योंकि यह एक इतना लटक चुका है तूटा हुआ है कभी भी इससे हाथ सा हो सकता है इसलिए पबलिक को भी नुक्सान हो सकता है तो जनता की यह गुजारिश है कि यह जल से जल पोल को ठीक किया जाए तो यह थास दिनबर का कारे करम कल फिर हाजर होंगे इने गत्पीदियों के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहे है एच टूडे के साथ नमशकार